हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? I hope खुश हैं, मज़े में। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक है। तो आज हम बनाते हैं अरबी स्टाइल Chicken Shawrama. तो ये मैंने हाफ के जी मैंने चिकन लिया, अच्छी तरह वॉश करके मैंने इस तरह से कट कर लिया है। ये देखिए मैंने थ्री थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें दही लिया है, इसमें टू टेबल स्पून मैंने इसमें Red Chilli Powder डाला है, वन टेबल स्पून मैंने इसमें ऑरिगेनो डाला है। अगर आपके पास जो चीज़ है वो डाल दीजिए, नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है। मैंने वन टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून अजवाइन का पाउडर, वन टेबल स्पून इसमें मैंने डाला है धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है हल्दी पाउडर। तो मैं सारे मैंने सारे स्पाइसेस इसमें ऐड किए हैं। तो जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है तो आप वो चीज़ इसमें ऐड कर दीजिएगा। और आपको चिकन तंदूरी मसाला या तंदूरी मसाला जो भी अवेलेबल है आप इसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो आप इसको स्किप कर दीजिए। ये काली मिर्च का पाउडर वन टेबल स्पून तो और गरम मसाला वन टेबल स्पून, तो मैंने सारी चीज़ें इसमें ऐड की थी। तो इसको हम, और इसमें मैंने हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें डाला था Ginger Powder, half table spoon मैंने इसमें डाला था Garlic Powder. ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली थी। तो आप और Salt वन Salt आप अपने हिसाब से, जैसे मैंने वन टेबल स्पून डाला था और आपको जैसा Salt अच्छा लगे, और वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, ये सब मैंने डाल के और अच्छी तरह इसको मैंने मिक्स कर लिया है। और ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद जो मेरे चिकन के सारे पीसेस थे मैंने इसमें डाल दिया। अच्छी तरह मैं इसको मिक्स करके marinate करने रख दूंगी। अगर आपके पास टाइम है तो ओवरनाइट कर दीजिए, नहीं है तो हाफ आवर या वन आवर के लिए आप इसको marinate करके फ्रिज में रख दीजिए। और उसके बाद marinate करने के बाद देखिए हमने इसे रख दिया है। और मैंने सारी veggies भी कट कर ली थी, और veggies जो आपके पास अवेलेबल हों आप वो इसमें ऐड कर दीजिएगा। मैंने इसमें थोड़ा बटर डाला है और वन स्मॉल साइज़ मैंने ऑनियन लिया था। और जो जो veggies मेरे पास हैं, अगर आपके पास कलरफुल नहीं है तो आप सिर्फ शिमला मिर्च जो होती है हरी वाली, आप उससे भी और सिर्फ प्याज डाल के आप उसे बना सकते हैं। तो जो मेरे पास भी हाफ हाफ पड़ी थी तो मैंने इसे सब डाल दी। तो ये देखिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें मैं घी, बटर जो आपके पास है आप वो डाल दीजिए। थोड़ा सा मैं इसमें कुकिंग ऑयल ऐड करती हूँ, जो आपके पास अवेलेबल हो, जो भी हो। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है या बटर है या कुकिंग ऑयल है, जो हो आप उसको इसमें अच्छी तरह से पका लीजिएगा। तो हमें सारे chicken के pieces मैं इसमें मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाऊंगी, अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसे पकाऊंगी। और इससे बहुत अच्छा, मतलब इस तरह से ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अगर आपको इसको बहुत ज़्यादा फुल पे नहीं करना फिर, क्योंकि वो अंदर से नहीं पकेगा, तो इसको हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाना है। और मैं इसको इस तरह से फ्लिप कर दूंगी, तो आप भी इसको इस तरीके से फ्लिप कीजिएगा। तो बस इसको देखते रहिएगा कि ये नीचे से लगे ना, तो बस इस तरीके से इसको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये बहुत अच्छी तरह प्रॉपरली कुक हो जाए, ये चीज़ आप ध्यान है। आप इसमें एक फोर्क डाल के देखिएगा कि ये अच्छी तरह से हमारा कुक हो गया ना। तो ये देखिए मेरा प्रॉपर मैंने डाल के देखा फोर्क, ये मेरा अच्छी तरह से कुक हो गया। तो ये देखिए अब हम इसको ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद हम इस पीसेस को कट करेंगे। आप चाहे छोटा बड़ा जैसे आपको अच्छा लगे आप इसको कट कर लीजिए।
मैंने इसको इस तरह से कट किया था और हमने ये लिया है tortilla, ठीक है। आ, मैंने ये tortilla लिया है। अगर आपके पास tortilla नहीं है तो हमारे इंडिया में रुमाली रोटीज़ होती हैं, आप उसे वो डाल सकते हैं। शेजवान चटनी है और हमारे वहाँ पे साबुत मिर्च वाली चटनी होती है ना, लहसुन वाली, वो और केचप डाल के और Mayonnaise डाल के आप वो सब लगा सकते हैं। जो भी है, आप जो आपके पास चटनी अवेलेबल है ना तो आप वो लगा सकते हैं। और ये देखिए मैंने सारी veggies इसमें इस तरह से डाली हैं। तो हमारे इंडिया में तो कितनी तरह की चटनियाँ होती हैं, जो आपको पसंद है आप उसमें ऐड कीजिएगा। और tortilla की जगह रुमाली रोटी मैंने आपको बताया है, तो आप वो रुमाली रोटी भी लगाएंगे तो वो भी अच्छा लगेगा। और ये मैंने इसमें चिकन लगा दिया है। थोड़ा मेरा tortilla के साइज़ छोटे थे, थोड़ा बड़ा होता तो मैं इसकी फिलिंग और अच्छी तरह करती। ये मैंने इसमें फ्रेंच फ्राइज़ डाले हैं, फ्रेंच फ्राइज़, और मैंने इसमें जो बंद गोभी जिसे बोलते हैं वो हमने इसमें डाला है थोड़ा सा। और बस इसको अच्छी तरह से मैं सील कर लूँगी और इसके बाद मैं इसे थोड़ा सा पैन में पकाऊंगी। मीडियम टू लो फ्लेम पे मैं इसको पकाऊंगी। थोड़ा सा बटर, मतलब वही ना, आप अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगे आप इस बटर या फिर देसी घी या फिर ऑलिव ऑयल जो आपको लगे आप वो उसको यूज़ कर दिए। इसको हम अच्छी तरह इस तरीके से देखिए, हम इसको अच्छी तरह से सब साइड से हम इसको अच्छी तरह से कुक करेंगे। और ये देखिए इसका ये कलर हो गया, ये हमारा मज़ेदार सा shawarma हमारा रेडी है। और हम इसको कट करेंगे और बहुत सीरियसली बहुत यमी हो रहा था। मेरे हस्बैंड बाहर के दो खाते हैं और माशाल्लाह ये थ्री पीस खा गए थे। ये बहुत अच्छा, मेरे बच्चों को भी बहुत अच्छा लगा। और ये इस तरह से ये देखिए आप घर में बनाइए, आप लोगों को बहुत, ये मैंने दूसरा वाला shawarma भी एक और मैंने बनाया था कि आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा shawarma रेडी है। Thank you for.